जैहिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सिखने वाले हैं वीपद सामिकड को बिलोपन विदी और प्रतियस्थापन विदी से कैसे हल करते हैं दोस्तों आपको ये सवाल कलास आठ में ही देखने को मिली होगी लेकिन ये सवाल आपको कलास नौ में और दस में भी देखने को मिलती है जो कि most important है और ये वला board exam में एक ना एक सवाल जरूर से देखने को मिलती है इस वीडियो को देख लीजिए तो आपको बहुत ही आसान तरीकों से दोनों विधी आ जाएंगे दोस्तों यहाँ पर हमने एक ही सवाल को दोनों विधी से करके मैं आपको सिखाऊंगा यदि आप देख लेते हैं तो बहुत ही आसान भासा में सीख जाएंगे दोस्तों सबसे पहले मैं हल करता हूँ बिलोपन बिधी दोस्तों बिलोपन बिधी में सबसे पहले ये देखना होता है कि साम्मिकरण 1 में और 2 में कवंध सा पद बराबर है यानि कि इसको बलते हैं X वाला पद इसको बलते हैं Y वाला पद तो देखना ये होता है कि साम में करण एक में और दो में कवंसा पद बराबर है एकस वाला पद बराबर है कि वाई विला पद बराबर है लेकिन दोस्तों यहाँ पर दोनों ही पद बराबर है यानि कि एकस वाला भी और वाई वाला भी लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो X वाला है यह दोनों पलस पलस है और Y वाला एकठो पलस एकठो माइनस है अब दोस्तों करना यह होता है कि आपको X वाला पद या तो Y वाला पद को काटना होता है यदि आप किसी एक पद को काटेंगे तो आपको दूसरे वाले पद का मान मिल जाएगा तो इस परकाट से मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर वाई वाला पद को काट लूँ क्योंकि इसमें पलस माइनस पहले से है अब दोस्तों अगर पलस माइनस पहले से ही रहेगा तो आप लिखिएगा जोड़ने पर क्या लिखेंगे जोड़ने पर अब दोस्तों यहाँ पर आप जोड़ेंगे तो जोड़ने पर यह करते हैं कि जोड़ने पर यहाँ पर पलस माइनस रहेगा तो घट करके कट जाएगा क्योंकि आपको पता है कि अगर 1 ठो पलस 1 ठो मैंस होता है तो वहाँ पर घटाते हैं तो यहाँ पर y में स्वाई घटेगा तो कुल मिला खतम हो जाएगा यानि कि हमने यहाँ पर काट दिया है अब दोस्तों यह दोनों पलस हैं तो 1x और 1x हो जाएगा 2x इस परकाट से यहाँ पर 14 और 4 18 इस परकाट से 2x बराबर हो गया 18 अब दोस्तों यहाँ पर निकालेंगे x बराबर तो हो जाएगा 18 यह वाला जो 2 है इधर है गुडा में अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो हो जाएगा बत्ता में यानि कि अगर इधर रहेएगा गुड़ा में अगर आप इस को लाएंगे बराबर के इस साइड तो हो जाता है बत्ता में इस प्रिकार से 29 18 यानि कि एक्स Komannen हो जाए दोस्तों नौ अब दोस्तों आपको एक्स का मान जैसे मिल जाता है तो क्या करता है ना कि आप लिखेंगे कि एक्स का मान X का मान समे करण 1 में रखने पर यानि कि आप समे करण 1 या 2 किसी में रख सकते हैं लेकिन आप ये देखिएगा कि आपको simple कौन लग रहा है यानि किसमें रखें कि आपको ज़्यादा गुड़ा भागना करना पड़े तो इस परकार दोनों ही simple हैं लेकिन मैं रखता हूँ समे करण 1 में तो 1 में रखने पर अब दोस्तों समे करण 1 कितना है समे करण 1 है X पलास Y बराबर 14 यहाँ पर हमको X कमार मिल चुगा है 9 तो जहाँ पर X है उसके स्थान पर रखेंग 9 और ये वाला पलास Y अपने स्थान पे बराबर 14 अब दोस्तों अगर आप Y बराबर निकालेंगे तो Y बराबर 14 हो गया और ये वाला 9 इधर है पलास में अगर आप इसको लाएंगे बराबर के इस साइड तो हो जाएगा माइनस में इस परकार से Y कमान हो जाएगा यहाँ पर घटेगा 14 में 9 यानि कि X बराबर 9 और Y बराबर 5 अब दोस्तों हम लोग इसी सवाल को करेंगे प्रतियस्थापन दी से दोस्तों दोनों ही बीदी में आपका एंसर सेम आएगा यानि कि जिस परकार से यहाँ पर X कमान 9 और Y कमान 5 आया है इसी परकार से यहाँ भी यानि कि प्रतियस्थापन वाले बीदी से भी दोनों गैंसर सेम ही आएगा मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ दोस्तों इसमें क्या करता है ना कि आपको सबसे पहले लिखना होता है कि समीकरण 1 से समीकरण 1 से यानि कि आप समीकरण 1 से किसी 1 का मान निकाल लेंगे यानि कि मैं आपको दिखाता हूँ ये दोस्तों समीकरण 1 है अब क्या करेंगे कि यहाँ पर आप लिखेंगे x बराबर दोस्तों यहाँ पर 14 है अब क्या करते हैं ना कि अगर आप x बराबर निकालते हैं तो इस वाले y को ले आएंगे बराबर के इस साइड अब दोस्तों इधर है plus अगर ये वाला आएगा इधर तो हो जाएगा minus यानि कि यहाँ पर x बराबर हो जाएगा 14-y अब दोस्तों आप ये मान के चलिए कि आपका x का मान निकल गया 14-y अब दोस् दो में रखने पर यानि कि अगर आप x का मान समेकरड एक से निकालेंगे तो उसका मान समेकरड दो में रख देंगे तो यहाँ पर समेकरड दो है x माइनस y बराबर 4 यानि कि यहाँ पर हमने x कमान निकाल रखा है कितना 14 माइनस y तो जहाँ पर x है वहाँ पर रखेंगे 14 और माइनस y और दोस्तों ये वाला माइनस y अपने स्थान पे बराबर 4 अपने स्थान पे यानि कि ये वाला अपने स्थान पे ये वाला अपने स्थान पे x कमान हमको मिल चुका है 14 माइनस y तो हमने यहाँ पर रख दिया अब दोस्तों यहाँ पर minus y minus y आपको पता होगा कि अगर दोनों ही संख्या minus होते हैं तो वहाँ पर जोड़ेते हैं और दोस्तों यहाँ पर 1y और 1y कुल मिला कि minus में 2y बराबर 4 और दोस्तों यह वाला इधर है plus में चौदा अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएग minus में चौदा अब दोस्तों कुछ लोग यह कहते हैं कि आप कैसे कह दे रहें कि यह वाला पलस में है दोस्तों इसके सामने देखते हैं यानि कि किसी भी संख्या के आप सामने देखेंगे जो चिन रहेगा उसी को मानते हैं यहाँ पर देखिए इस वाले y के आगे minus था तो ह यहाँ पर दोस्तों क्या बोलते हैं पलस बोलते हैं तो इस वरकार से यह वाला पलस में था अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा minus में अब दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा minus 2y बराबर दोस्तों चार के सामने भी कोई चिन नहीं है तो यह वाला plus में है और यह यह वाला माइनस हो गया तो आपको पता है कि पलस माइनस हमेशा घटाते हैं अगर आप 14 में घटाएंगे 4 तो बचेगा 10 और दोस्तों चिन रहेगा माइनस का क्योंकि अगर एक टो संक्या पलस और एक टो संक्या माइनस होता है तो वहाँ घटाते हैं और चिन उसका लिखते है जो बड़ा है दोस्तों यहां पर बड़ा है चवद और यहां लिखेंगे माइनस में अब दोस्तों वाई बराबर हो जाएगा माइनस दस बट्टा में माइनस दो यानि कि यह वाला माइनस दो गुड़ा में है अगर आप लेंगे इसको इधर तो जाएगा भाग में इस प आप लिखेंगे कि y का मान, y का मान, दोस्तों यहाँ पर आप इसको समय करड़ 3 भी मान सकते हैं, तो आप लिखेंगे कि y का मान समय करड़ 3 में, 3 में रखने पर, रखने पर, दोस्तों, x बराबर 14 माइनस y है यह वला, यह वला कितना दोस्तों, x बराबर 14 माइनस y, और दोस्तों, x बराबर हो गया, 14 अपने अस्थान पे y का मान मिल चुका है 5, तो यहां पर x बराबर हो जाएगा जोदा में घटेगा पांच तो बचेगा नौ और दोस्तों यहां पे हमने y का मान भी निकाल लिया था कितना 5 तो इस प्रकार से इसका भी मान x का मान नौ और y का मान 5 आ गया दोस्तों उमीद करताओं कि आपको ये सवाल भी बहुत ही आसान भासा में और आसान तरीकों से समझ में आ गई है अगर आई हो तो इस वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन प्रेस कर लिजे ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रेसो प्रेंट्स मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लमस्कार जैहन